DC League of Super Pets Warner Bros ने जब से इस animated movie को कंफर्म किया है, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस मूवी को देखने के लिए। तो गाइस इस मूवी का Official ट्रेलर आ चुका है, जिसको मैं करने वाला हूँ ब्रेकडाउन और सभी हिडन डिटेल्स को करने वाला हूँ एक्सप्लेन। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ट्रेलर के फर्स्ट शॉट में ही हमें शहर का सीन देखने को मिलता है, जिसमें एक बिल्डिंग के रूम में सुपरमैन खर्राटे मार के सो रहा होता है और इसी रूम में हमें क्रिप्टो देखने को मिलता है, जो सुपरमैन को उठाता है घूमने जाने के लिए। और क्रिप्टो कहता है कि शायद इसे सोने देना चाहिए, पर क्रिप्टो अपना डॉग वाला दिमाग यूज करता है सुपरमैन को उठाने के लिए और सुपरमैन को उठा लेता है। और फिर अगले शॉट में ही दोनों शहर का एक चक्कर लगाते हैं सुपरमैन का पावर यूज कर कर। और इस सीन में सुपरमैन कहीं जाने के लिए अपने कपड़ों को अपने आई लेजर से आयरन करता है और कहता है मेरा नाम आयरन मैन होना चाहिए। और फिर बाद में हंसने के बाद कहता है नहीं। और पीछे क्रिप्टो द सुपर डॉग भी खड़ा है। ट्रेलर के इस शॉट में सुपरमैन इस लड़की से कहता है मेरा कुत्ता बहुत अच्छा कुत्ता है, पर बाकी एनिमल्स के साथ ये अच्छा व्यवहार नहीं कर सकता। इसका कारण अगले ही शॉट में पता चलता है जब क्रिप्टो एक मामूली डॉग से बात करता है, क्योंकि क्रिप्टो एक सुपर पेट है तो इसीलिए एक सुपर हीरो वाला बात करता है, जिसकी वजह से बाकी के एनिमल्स इससे डरते हैं। और इस सीन में सुपरमैन के फेमस विनर जनरल जॉड और लीजेंड ऑफ डूम का नाम लेता है क्रिप्टो द सुपर डॉग। और ट्रेलर के अगले ही शॉट में हमें लेक्स लूथर का टावर देखने को मिलता है, जिसके बाहर क्रिस्टल के एक समूह को सुपर बीम से इस बिल्डिंग के अंदर ले जाया जा रहा है। ट्रेलर के नेक्स्ट शॉट में हमें जस्टिस लीग के मेंबर्स देखने को मिलते हैं, जो शायद लेक्स लूथर से लड़ने के लिए जा रहे हैं, जिसमें हमें फ्रेम बाय फ्रेम कई सारे जस्टिस लीग के मेंबर्स देखने को मिलते हैं, जैसे वंडर वुमन, बैटमैन, जिसका एनिमेशन लुक मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और इसके बाद लेक्स लूथर का फर्स्ट लुक देखने को मिलता है। और आगे की सीन में हमें साइबॉर्ग देखने को मिलता है और एक ग्रीन लैंटर्न जो एक लड़की है। और आगे के सीन में क्रिप्टो देखने को मिलता है, जो एक बिल्डिंग के बालकनी से सुपरमैन चिल्लाता है। और उसके बाद सुपरमैन गिरते हुए दिखता है, जिसके बाएं साइड क्रिप्टोनाइट का एक टुकड़ा लगा है, जो सुपरमैन को मारने के लिए सबसे बड़ा हथियार है। और आगे के सीन में एक क्रिस्टल का छोटा सा टुकड़ा एक बिल्डिंग के रूम में जाके गिरता है, जिस रूम में कई सारे पेट्स पिंजड़े के अंदर बंद है। और इस क्रिस्टल की वजह से इन सभी को सुपर पावर मिल जाता है। और इस रूम में चार एनिमल्स थे, एक कुत्ता, एक टर्टल, एक पिग और एक स्क्वायरल। और इसके बाद एक एक कर कर सभी एनिमल्स का सुपर पावर देखने को मिलता है, जिसमें एस जो एक कुत्ता है जिसका सुपर पावर है सुपर स्ट्रांग। और फिर इसके आगे के सीन में क्रिप्टो देखने को मिलता है, जो इनसे बातें करता है और सुपरमैन और बाकी के जस्टिस लीग के मेंबर को बचाने के लिए इनसे हेल्प मांगता है। इसके बाद पीबी का सुपर पावर देखने को मिलता है, जो एक पिग है और ये अपने शरीर के आकार को बढ़ा सकती है। और इसके बाद मैराथन जो एक टर्टल है, जिसके पास सुपर स्पीड का पावर है, मतलब कि ये तेज दौड़ सकती है। और सबसे लास्ट में चिप, जिसके पास इलेक्ट्रिक पावर है और चिप एक स्क्वायरल है। और ट्रेलर के कई शॉट्स में हमें इनका सुपर पावर देखने को मिलता है। और आगे के शॉट में जब क्रिप्टो इस क्रिस्टल को रोकने जाता है तो जो स्टैचू देखने को मिलता है वो वंडर वुमेन का है। और फिर आगे के सीन में क्रिप्टो और सभी super pets एक साथ एक पार्क में रहते हैं, जहाँ पे सुपरमैन का स्टैचू बना है। और ध्यान से देखने पे पता चलता है कि सुपरमैन के बगल में क्रिप्टो का भी स्टैचू है।
और इस सीन में क्रिप्टो चेयर पे खड़ा होकर कहता है कि सुपर पावर के साथ आती है सुपर जिम्मेदारी, जो स्पाइडरमैन के अंकल का सबसे फेमस डायलॉग है। और ध्यान से देखने पे पता चलता है कि क्रिप्टो जिस चेयर पे खड़ा है और उसके बगल वाले चेयर पे उस पे डब्लू बना हुआ है, जो वंडर वुमन का हिंट है। और ट्रेलर के अगले शॉट में ही एक कैट देखने को मिलती है जिसके पास सुपर पावर है। और मुझे लगता है जब क्रिस्टल उस रूम में गिरा था तो शायद एक कैट उसी रूम के आसपास थी, जिसकी वजह से इसके पास भी सुपर पावर है। और ये बिल्ली super pets पर हमला करती है अपने पूंछ से बनाए एक मिसाइल से। और आगे के सीन में क्रिप्टो ऐश को आगे करता है, क्योंकि ऐश के पास सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग का पावर है, तो इससे इसके ऊपर मिसाइल का असर नहीं पड़ेगा। फिर भी ऐश को बहुत ज़्यादा चोट लगता है, जो हमें ट्रेलर के आगे के सीन में देखने को मिलता है। और इस सीन में जब मिसाइल ऐश को लगने वाला होता है तो हमें वहाँ पे एक ईगल देखने को मिलता है, जो आगे के सीन में नहीं देखने को मिलता। मुझे लगता है ये विलन्स की ओर से है। और फिर ट्रेलर का एंड होता है एक फनी सीन से, जहाँ पे ऐश कहता है किसी को अपनी पावर की अदला बदली करनी है। सो गाइस, ये वीडियो था इस मूवी के Official ट्रेलर ब्रेकडाउन का। और इस मूवी के information की बात करें तो DC League of the Super Pets movie next year release होगा। और इस मूवी का रिलीज डेट है ट्वेंटी मई टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। और यह मूवी वार्नर ब्रोस का सेकंड CGI animated movie है। इसके पहले वार्नर ब्रोस ने फर्स्ट स्कूब मूवी को रिलीज किया था। DC League of the Super Pets movie DC का फर्स्ट CGI animated movie है। इसके पहले डीसी ने जितने भी animated movies रिलीज किए हैं वो सभी animated movies flash animated movies हैं। और इस मूवी को इंडिया में भी रिलीज किया जा रहा है हिंदी और अदर इंडियन लैंग्वेज के साथ, जो मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि इसके Official ट्रेलर के साथ इसको कंफर्म कर दिया गया और इसका एक हिंदी पोस्टर भी रिलीज किया गया। सो गाइस, इस वीडियो में बस इतना ही। इस मूवी को लेकर आपके कोई थॉट है तो नीचे कमेंट कर कर जरूर बताएं। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। इस मूवी से related और अदर animated movies और सीरीज से related वीडियो इस चैनल पर अपलोड होते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके ऑन कर दीजिए। तो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।